देखिए Green TV यूट्यूब पर भी, बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
भारत के पास विश्व की दूसरी सबसे बड़ी कृषि योग्य भूमि है। साथ ही यहाँ एक सौ सत्ताईस तरह के एग्रो क्लाइमेटिक जोन हैं। यही विशेषताएं भारत को कृषि उत्पादन के मामले में एक अलग मुकाम पर खड़ा करती हैं। अभी भारत में कृषि उत्पादों की सिर्फ दो से दस प्रतिशत तक प्रोसेसिंग होती है। अगर तीस प्रतिशत कृषि उत्पादों की प्रोसेसिंग होने लगे तो अनुमान है कि देश की जी डी पी पांच गुना बढ़ जाएगी। भारत में कृषि का मजबूत आधार है, लोगों की कमाई भी बढ़ रही है, जिससे प्रोसेस्ड फूड की डिमांड भी बढ़ेगी। भारत की इस खूबी को भुनाने और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में निवेश को बढ़ावा देने के लिए फूड प्रोसेसिंग मंत्रालय ने दिल्ली में World Food India मेला आयोजित किया। इस मेले का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। तीन दिन तक चले इस मेले में साठ से ज्यादा देशों के तकरीबन दस हजार से ज्यादा प्रतिनिधियों ने भाग लिया। इस पूरे इवेंट के दौरान लगभग उन्नीस बिलियन डॉलर निवेश के एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए गए, जिसमें करीब ग्यारह बिलियन प्राइवेट सेक्टर से हैं। कार्यक्रम के दौरान केंद्रीय फूड प्रोसेसिंग राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति ने अपने अभिभाषण में एक देश एक फूड लॉ पर जोर दिया।
सत्र में पहले तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। हम एक राष्ट्र एक खाद्य नियम में उत्कृष्टता के लिए प्रयास हमारा मंत्रालय कर रहा है, हमारी सरकार कर रही है। भारत में खाद्य संरक्षता के क्षेत्र में बहुत आवश्यकता है कि हम लोग भारतीय खाद्य संरक्षक और मानक, ये दोनों को बहुत ध्यान में रखने की आवश्यकता है।
दिल्ली के इंडिया गेट के पास लगे इस मेले में दुनिया भर से फूड प्रोसेसिंग के क्षेत्र की बड़ी कंपनियों ने हिस्सा लिया। इस मेले में पब्लिक सेक्टर से लेकर प्राइवेट सेक्टर की तमाम कंपनियों ने अपने अपने उत्पादों का प्रदर्शन किया।
Mainly we introduced uh, the machinery for the onion peeling and onion root cutter machine. First of its kind machine developed for small onion. For example, that onion what is the produced in the field, it goes for fifty rupees per kilogram. Just remove the skin itself, you will get around three hundred rupees kilogram. Even it may go more than that if you go for the export market. That's what we did it on machine, integrated, totally controlled machine. Today we exhibited that machine in here. Apart from that, our Prime Minister vision for the making millet as the main food. For that case, we converted the millet product, millet, millet into the product, like a millet-based ragi biscuit and idli. From the millet, we pre- prepared the idli and we demonstrated that.
मेले में देश के सभी राज्यों को पवेलियन दिया गया, जिसमें वहां की चुनिंदा कंपनियों को स्टॉल लगाने के लिए जगह दी गई। प्राइवेट कंपनियों के साथ कई फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन यानी एफ पी ओस को भी स्टॉल लगाने का अवसर मिला।
इस एफ पी ओ के अंदर हमारे सात सौ पाँच बी कीपर हैं और लगभग टोटल चौवालीस एफ आई जी हैं। और ये सभी किसान पुराने काफ़ी समय समय से जो काम करे मधुमक्खी पालन का, वो काम किसान हैं, जिनके जो प्रोडक्ट है वो इंटरनेशनल मार्केट के हिसाब से बहुत अच्छी क्वालिटी के होते हैं, लेकिन उनको इतने बढ़िया रेट नहीं मिल पाते क्योंकि एक्सपोर्टर अपने मनमाने रेटों से शहद को और अन्य जो बाई प्रोडक्ट है बी कीपिंग के उनको खरीदते हैं। तो उनको अच्छा रेट दिलाने के लिए हमने एफ पी ओ का निर्माण किया है। और अब हमारा जैसे यहाँ पर स्टॉल लग गया है, हमारी कोशिश ये है कि हम जहाँ पर भी हमारी डोमेस्टिक मार्केट में हमारे को संभावनाएं लग रही हैं, हम डोमेस्टिक मार्केट में भी अपने एफ पी ओ का शायद एक ब्रांड के रूप में हरियाणा मधु के ना, नाम से फिलहाल हमारा चल रहा है, लेकिन आगे एक बी मास्टर के नाम से हम इसको प्लान कर रहे हैं कि पूरे इंडिया के अंदर बी मास्टर के नाम से हम हनी सेल करेंगे। और हमारे पास अलग अलग वैरायटी के काफ़ी हनी होते हैं।
मेले में कई कंपनियों ने नए प्रोडक्ट्स का प्रदर्शन किया। पतंजलि, नेस्ले, I T C, Amul और वेजले जैसी कंपनियों ने इस मेले में अपनी मौजूदगी दर्ज कराई। इस कार्यक्रम से सभी को बहुत उम्मीदें हैं। सभी का कहना है कि इससे भारतीय फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री को निश्चित तौर पर फायदा होगा।
ये वर्ल्ड फूड फेयर है, ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है सारी फूड इंडस्ट्री के लिए। जितने भी हैं इनको एक शॉर्ट एक ही समय के अंदर काफ़ी बायर मिल जाते हैं और ये बहुत अच्छा है लोगों को आगे की ग्रोथ के लिए। जो MODI जी ने ये सब ये ऑर्गेनाइज करवाया है, ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म दिया है हम लोगों को। और जिसमें क्या है, हम अपने सारे प्रोडक्ट जो डिस्प्ले कर सकते हैं, सारे प्रोडक्ट अपने रेंज सबको टेस्ट करा सकते हैं एक शॉर्ट समय के अंदर। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि इंटरनेशनल इंटरनेशनल मार्केट को भी हम वहाँ देख सकते हैं, इंटरनेशनल बायर भी यहाँ पे मिलते हैं, उनको भी हम एक छोटे समय के अंदर काफ़ी सारी रेंज हम उनको टेस्ट करा देते हैं।
फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जो है ना, ये इंडिया में इसका बहुत बड़ा पोटेंशियल है। अगर आप जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जैसे अमेरिका है या इंग्लैंड है, या जो ये डेवलप्ड कंट्री हैं, नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल पे आप मतलब मानते होंगे कि वो मैक्सिमम जो है ना फूड प्रोड्यूस, Agriculture प्रोड्यूस को वो प्रोसेस करते हैं। लेकिन अगर इंडिया को आप डेटा देखेंगे तो करीब इंडिया में अभी तीन परसेंट तक उसकी जो है ना, तीन परसेंट तक भी हमने अभी उसको जितना प्रोसेस नहीं किया है। तो हमारा मिशन ये है, हम उसमें जो है ना एक्टिव पार्टिसिपेशन करके हम इसको पाँच परसेंट से इवन हम दस परसेंट तक लेके जाएं। तो पतंजलि एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे ये पॉसिबल होगा, we are very sure.
मेले के दौरान मिली प्रतिक्रियाओं से सभी एग्जीबिटर्स काफी खुश नजर आए। सभी ने World Food India की सराहना की और कहा कि इस तरह के आयोजन और अधिक संख्या में होने चाहिए।
तो है ऐसे ही और मौके मिलने चाहिए सर हमको। और थोड़ा सा कैसा है, जिस कंपनी को कोई अगर बढ़ावा नहीं मिल रहा है तो उस कंपनी को अच्छे अच्छे गाइड, उसको गाइड करना चाहिए सर। तो गाइड करेंगे तो हमारे अंदर से क्या होगा, गलतियाँ निकल के जाएंगे और हमें बढ़ावा मिलेगा, तो हमको अच्छा वे मिल जाएगा। तो हम जो अभी कर रहे हैं उसको और भी कोई अगर बढ़ावा मिलेगा, या तो हमारे कंपनी का और भी शेयर्स होल्डर्स बढ़ गए, या तो कंपनी का अच्छा उत्पादन होगा, तो हम इसको बहुत से अच्छा ही समझेंगे सर।
यहाँ राज्यों के साथ साथ कई देशों के भी पवेलियन थे। इसके अलावा फूड इंडस्ट्री को तकनीकी सहायता प्रदान करने वाली कंपनियों के भी स्टॉल मौजूद थे। इस मेले में खिचड़ी जैसे कई भारतीय व्यंजनों का प्रदर्शन किया गया। यहाँ हुए एग्जीबिशन को देखने के लिए काफी संख्या में लोग पहुंचे। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो भारत सरकार का ये आयोजन पूरी तरह से सफल रहा।